सात अक्टूबर को जिस तरह स्कूल में एक लेडी प्रिंसिपल और स्कूल टीचर की हत्या हुई और वो भी आईडीज देखकर, उसके बाद से लगातार अल्पसंख्यकों की सेफ्टी को लेकर सवाल उठ रहे हैं। हमारे साथ संतपाल सिंह जी हैं, जो लेडी प्रिंसिपल सुपिंदर कौर के कजन भी हैं। सर, सबसे पहले तो मैं सुपिंदर जी के बारे में आपसे जानना चाहती हूं और आपसे ये जानना चाहती हूं कि अब करीब तीन दिन हो गए हैं, आपकी कम्युनिटी में इस वक्त थिंकिंग क्या है, मतलब कितना डर या दहशत है?
देखो आदित्य जी, जो इस वक्त माहौल चल रहा है <clears throat> हमारे कश्मीर में, हमारे जितने भी यहाँ माइनॉरिटी के लोग हैं, चाहे वो हिंदू है चाहे वो सरदार है, क्यों कि जो उस वक्त वाक़ा हुआ है वो एक हिंदू लड़के और पिछले कुछ चार पाँच रोज़ से बिल्कुल माइनॉरिटी का यहाँ पर लोगों को मारा जा रहा है, तो दहशत का माहौल है। बहुत लोग सहमे हुए हैं, अपने घरों में बैठे हैं, डर का माहौल यहाँ पर पैदा हुआ है कि कोई किसी को पता नहीं था कि किस वक्त क्या हो सकता है। तो इस वक्त जो हमारा माशरा है, बिल्कुल लोग कोशिश कर रहे हैं कि अपने घरों में ही बैठें ताकि जो और कोई ऐसा सुपिंदर कौर वाला इंसिडेंट न हो, ताकि जो इस वक्त एक कश्मीर में जो माहौल चल रहा है।
तो क्या लोग निकल भी नहीं रहे हैं, घर पर ही हैं, क्या है?
बहुत कम लोग निकल रहे हैं, बहुत कम। क्यों कि दिन दिहाड़े दिन दिहाड़े सुपिंदर कौर जी को जाके एक आइडेंटिफाई करके उसको, और उसके साथ एक हमारा हिंदू भाई था उसको भी आइडेंटिफाई करके उनके कार्ड को चेक करके और उन्हें अलग कमरे में जाके उनको, जबकि उन्होंने बकौल उनके जो हमारे वहाँ पर टीचर्स हैं उनके, कि उसने भीख मांगी उनको अपनी कि भाई मुझे बख्श जाओ, अगर मुझे कहोगे कि मैं नौकरी छोड़ूंगी, मैं नौकरी छोड़ने की तैयार के लिए भी तैयार हूँ, जो आप बोलोगे, लेकिन उन दरिंदों ने नहीं बख्शा उसको, उसको तीन गोलियां मारकर उधर ही ऑन स्पॉट उसकी मौत हो गई।
स्कूल से आपके पास और क्या क्या इन्फॉर्मेशन है, उस दिन हुआ क्या? आप बोल रहे थे थोड़ी देर पहले कि वो तो छुट्टी पर थी दो दिन से, उसी दिन वो स्कूल लौटी हैं। स्कूल से और क्या डिटेल्स आपको पता चले कि कितने टेररिस्ट थे, क्या हुआ उस दिन?
देखो, जो हम उस वक्त उधर नहीं थे, बाकी बाद में पता चला जहाँ के वहाँ के लोकल स्टाफ से या कोई वहाँ के ज़राए जो हैं उनसे पता चला कि, और घर वालों से भी कि दो दिन ये छुट्टी पर थी, तीसरे दिन ये वो जब वो गई तो सुबह ये बैठी थी कि वो उन कि कोई चाय पानी पी रहे थे सुबह, तो बाहर से तीन बंदे आए नकाब पोश से, जिनका नकाब लगा हुआ था, और उन्होंने जाके बोला कि भाई बताओ यहाँ पर आ, मतलब कि माइनॉरिटी के लोग कौन हैं। तो इस माइनॉरिटी के तो अब पता चलता नहीं है क्योंकि औरत भी हमारी जो है वो, वो उस वक्त पता नहीं चलती है, सरदार हो तो एकदम पगड़ी से पता चल जाता है। लेकिन इनके कार्ड चेक किए गए, हिंदू भाई का भी मतलब आधार कार्ड चेक किए गए, इनके फ़ोन छीने गए और इनको दूसरे कमरे में लेकर जहाँ पर उसने फिर इनकी भीख भी मांगी कि भाई मुझे छोड़ दो, मैंने क्या किया है, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मतलब ये दरिंदों का काम है।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.